वेल्कम टू लर्निंग कंसेप्ट बई गैनी सर आप सदीका हमारे यूटूब चैनल पर हादिक स्वागत है आज के इस क्लास में हम लोग बात करेंगे पिग्मेंट के बारे में अर्थात एलगी में कौन-कौन से पिग्मेंट पाये जाते हैं उन सभी पिग्मेंट के विश् कलर होता है या रंग होता है ऐसी संदचना को हम पिग्मेंट के नाम से जानते हैं सार केमिकल सब्स्टेंसे विच एक्जविट वेवलेंट था विजबल लाइट में कलर फूर या फिर बहुत आसान परिभासा अगर जाना चाहते हैं तो यह हो सकता है कि यह सब्स्टेंसे यह देट गिव कलर टूध फिर या एक ऐसा पदार्थ जो दूसरे पदार्थ और वस्तुक या चीजों को रंग देता है हिंदी में ऐसे कह सकते हैं कि रंजग पदार्थ जिनके परियोग से चीजों पर रंग आ जाता है उसे हम क्या कहते हैं पिग्मेंट के नाम से जानते अब बात अलगल-पिगमेंट की हो रही है। तो एलगी में जो ہے। खुल तीन तरह के पिगमेंटस पाए जाते हैं। पहले पिगमेंट का नाम है क्लोरो-फिल। दूसरे का नाम है कायरोटिनाइट्स। और तीसरे का नाम है five covillings आईए एक में करके इसके बारे में पढ़ा जाएं पहला ए क्छोरों फिल यह फ wounded है फैरट सालव साल्ड ग्री फिंच को होते हैं और यही के गिरीन कलर को पुरॉइड करने के लिए जीमेदार होते हैं तो ऐसे पिंच मैं जो फएर्ट के लिए रिस्पॉन्सब्ल हूँ उसे हम क्लोरोफिल कहेंगे अब जो क्लोरोफिल होता है। उससी कुछ टाइप्स बिहां दी गई है जैसे पहला है क्लोरोफिल यह जो है यौ कि सबी ग्र्वोंपश में पाए जाती है दूसा है क्लोरोफिलünden जो की green algae में present होती है तीसरा है chlorophyll C ये आपके dye atoms में मौझूद होती है chlorophyll D red algae में पाए जाती है chlorophyll A, xanthophyce जो class का नाम है इसमें पाए जाने वाली जो algae होती है उनमें chlorophyll E पाए जाती है chlorophyll F जो की recently discovered है और ऐसा माना जाता है कि chlorophyll F साइनो बैक्टिरिया के द्वारा प्रोडियूस की जाती है पहला था chlorophyll जिसके विभिन प्रकार के बारे में और ये chlorophyll के टाइप्स किस ग्रूप में या किस class की algae में पाए जाती है ये हम लोग पढ़ लिए अब हम दूसरे के युँआ है पिग्मेंट में बारे में बात करेंगये जिसका नाम है काई रोटि नाइट जो ॉती है यह आपकेLP सालव बूल होते है य lifes इनका रंग नो होता है वह पीला होता है बात अगर आसानिक दिश्रिक या केमिकल विवकी किया जाए तो यह आपके टेट्रा टर्पेनाइट्स होते हैं और यह कुलोरोफिल को संसाइन से या सुरी की तेज रोशी से डैमेज होने से बचाने के लिए दिमेदार संद्चना होती है तो इसी विशेष्टा रखने वाले पिग्मेंट कहलाते हैं कायरोटिनाइट्स अब जो कायरोटिनाइट्स होते हैं यह सामानी रूप से दो तरके होते हैं एक को कहा जाता है कायरोटीन दूसरे को कहा जाता है जैन्थोफिल्स जो कायरोटीन होते हैं इनका रंग जो होता है ये लो रंग होता है यह अंसाचुर के लूप में उसे ट्रांस्मिट करते हैं का इशका प्रेटेजाप्ल bunları की यह और इसका होता है लॐट इसंयों पध्यूरोइड वहाग बघ्यूरो दूसरा था कैयरोटेग looks में दो प्रकार एक का नाम है कैरोटीन दूसरे का नाम है जैन्थोफिल इसी करम में जो तीसरा पिगमेंट है उसका नाम है फाइको बिलिंस जो फाइको बिलिंस होते हैं सामान रूफ से यह आपके वाटर सालवूल होते हैं बलू और रेड कलर के होते हैं और साइनो फाइसी और रेड एलगी में इनकी उपस्यती होती है अर्थात फाइको बिलिंस साइनो फाइसी और रेड एलगी में पाया जाते हैं जो फाइको बिलिंस होते हैं इनकी भी दो टाइपस होती है पहले का ना जिसका नाम है फाइको-ईराइधर因 जो फाइको-ईराइधर因 होता है वह रेड कलर का पिग्मेंट होता है और यह रेड में पाय जाता है तो साइनो φाइस्य में जो पाया जएगा वो फाइको- Deep Vai Żendhaneuct होगा और रेड एलगी में जो पाया जाता है वह आपका फाइल को इराय थरीन होता है तो आज इस क्लास में हम लोगों ने एलगी में पाया जाने वाले अलग-अलग प्रकार के जो पिगमेंट्स होते हैं उनके बारे में अध्यन किया वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्रा बारे मेंग झालग प्रकार जब एल गओकार लोगों नेंपक।